हेलो मैं डॉक्टर निशी सीनियर आईवेफ स्पेशलिस्ट फ्रॉम प्राइम आईवेफ मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि जब हम दे थी के एंब्रियो ट्रांसफर करते हैं तो उनकी क्या क्वालिटी और क्या ग्रेडिंग होती है पर हम हमारे सेंटर में दे कि ग्रेडिंग अलग तरह सी कियाती है ऑर उनकी सक्सेस्व रिजल्ट काफी अच्छे होते हैं जो ब्ला स्टा सीष्ट होते हुए हुन्प को हर इंब्रियो लोजी में गांडनर में अटेव के दोरह ग्रेडिंग की जाती है ब्लास्टा सिष्ट में सबसे पहले हम बात करे जो inner cell mass है वो fetus या embryo बनाता है, baby बनाता है, इसके बहार जो होता है उसको बोलते है टौफो एक्टोडर में वो placenta यानी की आमलनाल बनाती है, इसके अलावा एक cavity होती है, cavity भी बहुत important होती है, उसी के expansion के according हम यह बताते हैं कि जो हमारा blast है, वो किस grade का है, इन तीनों के हिसाब से हम blastocyst की grading करते हैं जब patients हमसे पूछते हैं कि madam आपने जो हमारा embryo डाला है वो किस grade का है आपने 4AB लिख दिया है तो यह हमें कैसे पता चलेगा यह good quality का है यह bad quality का है यह हमें pregnancy देगा या नहीं देगा तो इसके लिए मैं आपको बताऊंगी कि जैसे कि हम लिखते हैं 4AB तो इसमें जो 4 number है वो आपकी cavity को बताता है जो cavity है उसके expansion के according हम उसको 6 भाग में divide करते हैं फर्स्ट और सेकिंड जो होते हैं वो early blast होते हैं इसके बाद दो के बाद जो भी cavity का volume होता है उसके according 3-4 जो होते हैं वो अच्छी quality के blast बाने जाते हैं और 5-6 जो होते हैं वो hatching blast होते हैं जो A है उसमें हम small A उसको कहते हैं जिसमें की जो compact cells होता है inner cell mask का number of cells ज्यादा होती है and जो compact cells होती है number of cells ज्यादा होती है B होता है उसमें जो cells होती है वो थोड़ी कम होती है और थोड़ी सी loosely arranged होती है तो B भी ठीक होता है इसके पाद जो C होता है उसमें number of cells काफी कम हो जाती है काफी दूर-दूर हो जाती है और D में तो वो destroy हो जाती है दी जइनरेशन grapple जाता इसी परह हम करती है गोलीटी है, सारी शलस्यथे गए होता है उसमें यजञकों दूर आश्राइब कर दो के सी कुझत तो इस टीटा इस अपने मेंदे देखा है जैसे मैंने 4A, B बताया है तो 4 expansion को, A inner cell mask को और B tropho ectoderm को और इसके बाद मैंने आपको further किस तरह से हम divide करते हैं ये बी बताया है अब आपका इसमें और भी कोई question हो या आप कुछ जाना चाहते हैं अपने embryo की grading के बारे में तो आप मुझे email कर सकते हैं या suggestion box में जाके उस सकते हैं धन्यवाद